Hello friends, मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube technology channel Mr Bot. आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है उन लोगों के लिए जिनको Command Prompt में काम करने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है या Command Prompt को सीखने में काफ़ी ज़्यादा उनको मज़ा आता है। ठीक है, दोनों ही कंडीशन है यहाँ पे। अगर आप Command Prompt को अच्छे से सीखना चाहते हैं तो फ्रेंड्स ये ट्यूटोरियल जो है आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, इस वीडियो का एक एक कमांड जो है आप सभी को जानना ही चाहिए। अगर आप बिल्कुल भी इंटरेस्ट रखते हैं, अगर थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है ना आपके अंदर Command Prompt के लिए, तो फ्रेंड्स कंसोल को जो है आपको सीखना ही चाहिए। और ये जो कमांड है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए। मैं अपनी साइड से ये समझता हूँ कि अगर आप एक कंप्यूटर यूज़र हैं, ठीक है, और अगर आप Command Prompt का यूज़ करते हैं तो हर एक यूज़र को ये कमांड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हर किसी को पता होनी चाहिए। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कमांड्स है। इसमें हम सीखेंगे कि हम किस तरीके से किसी भी कमांड को एकदम ईजी वे में कैसे यूज़ करेंगे और बहुत सारी सेटिंग्स ऐसी Command Prompt की जिसको हम अच्छे से समझ जाएंगे कि हमें Command Prompt को कैसे यूज़ करना है। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा, आपको अगर Command Prompt को रन करना है तो आप स्टार्ट में जाते हैं या तो सर्च करते हैं या तो सीधा सिस्टम विंडोज़ सिस्टम के अंदर आके जो है आप Command Prompt को रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके रन कर देते हैं। ठीक है, आपका Command Prompt जो है रन हो गया। ठीक है, उसके बाद आप कोई भी कमांड लिखते हैं इसके अंदर, उसको आप रन करते हैं, एग्जीक्यूट कर देते हैं। लेकिन हमें ये प्रोसेस बार बार करना पड़ता है, फिर जाओ सर्च करो रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके फिर दोबारा रन करो। ठीक है फ्रेंड्स, ये काफ़ी ज़्यादा कभी कभी इरिटेटिंग हो जाता है, कभी कभी तब ऐसे केस में जब हमें ज़्यादा काम करना पड़ता है। तो इसके लिए सबसे अच्छा एक ट्रिक है, आप जो है इसका शॉर्टकट क्रिएट कर लीजिए। राइट क्लिक कीजिए, न्यू में आइए, शॉर्टकट में जाइए, यहाँ पे आपको सिर्फ लिखना है CMD और इसको कर देना है next. C M D dot E X E automatic उठा लेगा ये और इसको कर देंगे फिनिश। तो देखिए यहाँ पे CMD का शॉर्टकट आ चुका है। अब आप इसको रन करेंगे तो यहाँ से रन होगा, लेकिन अभी ये रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके रन नहीं होगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, इसको एडमिन की परमिशन देनी है, राइट क्लिक करना है इस पर, प्रॉपर्टीज़ में जाना है। प्रॉपर्टीज़ में जाने के बाद अब आपको यहाँ पे एडमि यहाँ पे एडवांस में जाना है। एडवांस में जाएंगे तो यहाँ पे आपको चेक करना होगा रन एज एडमिनिस्ट्रेटर। ठीक है, यहाँ पे करना है आपको ओके, अप्लाई और कर देना है ओके। अब ऐसा करने से आप अपने Command Prompt को कभी भी आप, आपको रन करना है तो सिंपली इसको शॉर्टकट को रन कीजिए, येस कर दीजिए, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर हो गई। देखिए यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर से जो है ऑटोमेटिक आपको रन देखने को मिलेगा। ठीक है, ये काफ़ी अच्छी ट्रिक है, इसका आप यूज़ कीजिए। सेकेंड ट्रिक है Command Prompt की। अब यहाँ पे आप देखिए ये Command Prompt आप इसका विंडो का साइज, रिसाइज, मैक्सिमम, मिनिमाइज जो है कर सकते हैं। ठीक है, ये तो आप इसके अंदर कर सकते हैं, लेकिन इस Command Prompt के अंदर आप अगर आप चाहते हैं कि जब भी मैं इस फाइल को ओपन करूं C M D dot E X E को, ठीक है, तो इतनी बड़ी विंडो में ना आए, आप विंडो का साइज़ जो है बड़ा करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको Command Prompt को जैसे ही आप रन करेंगे तो उसका साइज़ जो है ऑटोमेटिक बड़ा आएगा विंडो का। तो इसके लिए जाना है आपको प्रॉपर्टीज़ के अंदर।
लेआउट में यहाँ पे देखिए आपको प्रीव्यू देखने को मिलेगा। विंडोज़ प्रीव्यू के अंदर आपको जो है विंडोज़ साइज़ में आना है, इसकी विड्थ जो है इंक्रीज़ कर देनी है। आप अपने अकॉर्डिंग देखते रहिए, प्रीव्यू आपको दिख ही रहा है। और यहाँ से जो है इसकी विड्थ और हाइट जो है अपने अकॉर्डिंग जो है आप सेट कर लीजिए और उसके बाद यहाँ पे ओके प्रेस कर दीजिए। ठीक है, देखिए आपके हिसाब से जो है सेट हो गया। मैं इसको करता हूँ क्लोज और करता हूँ दोबारा से ओपन। तो देखिए फ्रेंड्स, जो हमने इसमें सेटिंग्स अप्लाई करी थी उसी सेटिंग्स में जो है ये ओपन हुआ है। तो इस तरीके से जो है आप इसको सेट कर सकते हैं। अब सेकंड ट्रिक है फ्रेंड्स, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रिक है, इस चीज़ को हम जान लेते हैं। अब जैसे मेरे पास ये लैब नाम का फोल्डर है, ठीक है, मैं इसमें आके कोई डेटा जो है किसी कमांड का पेस्ट करना चाहता हूँ। ठीक है, मैंने अपने कंसोल को ओपन किया हुआ है, ठीक है, मेरा कंसोल यहाँ पे है। अब मेरे को करना क्या है, मेरे को ये करना है कि मैं जैसे किसी कमांड को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ ना, तो उसका आउटपुट मेरे को टर्मिनल में शो ना हो, लेकिन उसका आउटपुट मेरे को किसी फाइल के अंदर मिल जाए। ठीक है, तो इससे क्या होगा कि आप उस फाइल को कहीं और भेज सकते हैं। ठीक है, आप किसी और कंप्यूटर पे जो है पेन ड्राइव से उसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहीं पे भी आप उसको कैरी करके ले जा सकते हैं अपनी ज़रूरत अनुसार। तो फ्रेंड्स लोग क्या करते हैं, सीधा कमांड को रन करते हैं और जैसे एग्जांपल के तौर पे मैंने यहाँ पे सिस्टम इन्फो जो है रन किया, ठीक है, जिससे कि मेरे पास सिस्टम की इन्फॉर्मेशन आ जाएगी। लेकिन अब इसके बाद मैं इसमें क्या करूँगा, यहाँ से इसको कॉपी करूँगा, ठीक है, फिर वहाँ पे पेस्ट करूँगा, तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है और टाइम भी बहुत ज़्यादा लगता है। तो ऐसे टाइम पे मेरे को करना क्या है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इस फोल्डर के अंदर इसको पेस्ट करना चाहता हूँ। ठीक है, तो मैं सबसे पहले यहाँ पे सी डी लिखता हूँ, सी डी, और यहाँ पे इसका पाथ जो है पेस्ट कर देता हूँ। अब इसके बाद मैं इस इसके अंदर आ चुका हूँ। तो चलिए एक बार यहाँ पे देख सकते हैं, मेरी लोकेशन जो है इस टाइम डेस्कटॉप में लैब नाम के फोल्डर के अंदर है, इसी फोल्डर के अंदर। अब मेरे को यहाँ पे सिस्टम इन्फो, वो जो मैंने अभी कमांड टाइप करी थी सिस्टम इन्फो, मुझे इसका आउटपुट जो है एक फ़ाइल के अंदर चाहिए। ठीक है, फाइल के अंदर आउटपुट चाहिए, उस फाइल का नाम मैं सिस्टम इन्फो ही रख देता हूँ, sys info dot T X T. जैसे ही आप sys info dot T X T करेंगे तो इस फाइल का जो भी आउटपुट होगा इस कमांड का, यानी एग्जीक्यूट होने के बाद आपको जो है यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ पे जो है सिस्टम इन्फो नाम की जो है टी एक्स टी फाइल आ चुकी है। इसको मैं ओपन करता हूँ और यहाँ पे देखिए सारा इन्फॉर्मेशन जो है आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, तो देखा आपने कितनी अच्छी कमांड थी, इसका यूज़ आप कर सकते हैं। लेकिन अब यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है, ये थे ही फ्रेंड्स सिंगल कमांड को मैंने इस फाइल के अंदर ट्रांसफ़र किया। अब कभी-कभी क्या होता है, इस सिंगल फाइल के अंदर हमें मल्टीपल कमांड्स भी एग्जीक्यूट करनी है और सेव करके रख देनी है। ठीक है, तो ऐसे में क्या कर, करते हैं बहुत सारे लोग, सिंपल से इसको ओपन किया, ओपन करने के बाद नीचे जाते हैं, फिर यहाँ पे उस कमांड का जो भी आउटपुट होता है किसी भी कमांड को उसको पेस्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स काफ़ी लंबा प्रोसेस है ये भी, तो इसके लिए भी मैं आपको तरीका बता देता हूँ। अब सपोज कीजिए कि मेरे को दो कमांड का आउटपुट जो है इसके अंदर पेस्ट करना है, तो सबसे पहले तो आपको दो कमांड जो है रन करनी है।
एक तो मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि I P config का जो डेटा है वो चल जाए इस सिस्टम इन्फो के अंदर, ठीक है। ये जो सिस्टम इन्फो है sysinfo.txt जो फोल्डर है, यानी फोल्डर कह रहे जो टेक्स्ट फाइल है, इस टेक्स्ट फाइल के अंदर ये भी डेटा चले जाए। तो ठीक है, आप यहाँ पे जैसे ही सेकंड कमांड जो है टाइप करेंगे उसके बाद जो है आपको डबल फॉरवर्ड स्लैश लगाना है और उसके बाद आपको क्या करना है, फाइल का नेम देना है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, sysinfo.txt। अब यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अगर आप इसे समझ गए तो आपको जो है कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। मैंने यहाँ पे sysinfo.txt किया, क्या किया मैंने इसमें, मैं चाहता हूँ कि जो फाइल पहले से प्रेजेंट है क्रिएट ना हो, यहाँ पे जो पहले से प्रेजेंट है उसके अंदर ये डेटा चल जाए। तो देखिए यहाँ पे मैं कर देता हूँ एंटर। अब एंटर करने के बाद फाइल तो मेरे पास यहाँ एक है, लेकिन इस फाइल के अंदर दो कमांड का आउटपुट है, एक तो सिस्टम इन्फो का, एक है I P config का। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं। पहला जो मेरे को आउटपुट देखने को मिल रहा है ये सिस्टम इन्फो का है। अब यहाँ पे देखिए जो विंडोज़ I P configuration है ये I P config का है, ठीक है। तो देखा आपने, यानी हमने एक ही फाइल के अंदर multiple commands का जो है डेटा जो है वो सेव कर दिया है। आप जितनी चाहे उतनी कर सकते हैं, ठीक है, आपकी नीड के अनुसार है। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था ये भी, जो कि आप सभी को बताना बहुत ज़रूरी था। अब एक कॉन्सेप्ट और है फ्रेंड्स, ठीक है, ये भी इसी कुछ ऐसे ही कमांड है। अब सपोज कीजिए मैं चाहता हूँ कि क्यू प्रोसेस, ठीक है, जो कि आपको पता है कि हमें ये कमांड जो है पूरा पूरा सिस्टम में जो है प्रोसेस यहाँ पे शो कर देगी। ये Mr Bot द्वारा जितनी भी प्रोसेस यहाँ पे कंसोल में चल रही है क्यू में, वो सब के सब मेरे को यहाँ पे शो हो जाएगा। अब मैं चाहता हूँ कि इसका डेटा जो है यहाँ पे शो ना हो, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे मैं इस कमांड को दोबारा से एंटर करता हूँ और चाहता हूँ कि इसका डेटा मैं कॉपी कर लूँ, किसी फाइल में पेस्ट ना करूँ, अभी फ़िलहाल मेरे को कॉपी करना है। तो इस कमांड को एंटर करने के बाद, यानी किसी भी कमांड को एंटर करने के बाद आपको स्पेस देना है, पाइपलाइन लगानी है और यहाँ पे जो है आपको क्लिप लिख देना है, ठीक है, C L I P। Clip करने से ये क्लिप हो जाएगी कमांड। अब देखिए अब हुआ क्या, ये जो क्यू प्रोसेस है पहले हमने इसको एग्जीक्यूट करके आपको दिखाया था कि इसका आउटपुट क्या है, लेकिन अब मैंने क्या कर दिया है कि इसके आउटपुट को कॉपी कर लिया है, लेकिन अभी कहीं पेस्ट नहीं किया है क्लिप करने से, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ। मैंने इसको कॉपी कर लिया था, अब मैं चाहता हूँ कि इसके एक नोटपैड फाइल बनाऊँ और इस फाइल के अंदर इसका डेटा मैं पेस्ट कर दूँ, ठीक है, इस वाली कमांड का जो हमने एग्जीक्यूट करी है। तो हमने क्या किया, आगे पाइपलाइन का सिंबल लगाया और क्लिप लिख दिया। अब इसका आउटपुट जो है इसमें चला गया है क्लिप में, यानी कि हमारे कॉपी वाले फंक्शन में आ गया है। अब हमें इसे यहाँ पे पेस्ट कर देना है। तो देखिए आउटपुट जो है हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आप खुद देख सकते हैं। ठीक है, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमांड है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा और डेली यूज़ में काफ़ी ज़्यादा इस कमांड को यूज़ किया जाता है। अब मैं इसको एक बार कर देता हूँ क्लियर। अब क्लियर करने के बाद अब आप एक चीज़ देखिए, अगर आपको मल्टीपल कमांड्स को सेम टाइम पे रन करना है, अब सपोज कीजिए कि मेरे को आईपी कॉन्फ़िग कॉन्फ़िगरेशन भी चेक करना है अपने कंप्यूटर में, ठीक है, आईपी कॉन्फ़िग मैंने कमांड डाली। अब यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि मेरे को आईपी जो है, आईपी के साथ साथ मैं यहाँ पे सिस्टम इन्फो भी रन करना चाहता हूँ, ठीक है। अब मैंने इन दोनों कमांड को बीच में ये डबल एंड का साइन लगाया है, आईपी कॉन्फ़िग और सिस्टम इन्फो। अब मेरे को क्या है कि दो पहले मैं आईपी कॉन्फ़िग को रन करूँगा नॉर्मल वे में, फिर सिस्टम इन्फो को रन करूँगा, बहुत लंबा टाइम हो जाता है ऐसे में। टाइम बचाने के लिए आईपी कॉन्फ़िग एंड एंड और किसी भी कमांड का आप नाम दीजिए, आईपी कॉन्फ़िग नहीं, मल्टीपल दोनों कमांड्स को आप रिप्लेस कर दीजिए यहाँ से, जो सी कमांड का यूज़ करना चाहते हैं बस उसके बीच में एंड एंड लगा दीजिए, कर दीजिए एंटर। अब ऐसा करने से देखिए, पहले मैंने आईपी कॉन्फ़िग करी थी तो आईपी कॉन्फ़िग रन हुई, और उसके बाद जो है मैंने सिस्टम इन्फो किया था तो सिस्टम इन्फो वाली कमांड जो है यहाँ पे रन हुई है। तो खुद देख लीजिए, यानी सेम टाइम में, पैरेलल टाइम में हमने इस कमांड को जो है यहाँ पे रन किया है, आप अच्छे से देख सकते हैं। ठीक है, डेली यूज़ में आप अपना टाइम सेव कर सकते हैं इन कमांड्स का यूज़ करके। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमांड्स है फ्रेंड्स। आप सभी को कमांड ये कैसी लग रही है नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताना, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान रखते हैं। अब सपोज़ कीजिए इस Command Prompt में तो मैंने पहले से सेटिंग की हुई है, इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट होता क्या है, मैंने Command Prompt को ओपन किया, ओपन करने के बाद यहाँ पे मैंने आईपी कॉन्फ़िग कमांड एंटर किया, ठीक है। एंटर होने के बाद अब कभी-कभी होता क्या है फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान रखिएगा थोड़ा सा, कि अब मेरे को इस कमांड का जो आउटपुट है जैसे मेरे को कॉपी करना है, तो ऐसे टाइम पे हमने तो वहाँ पे टेक्स्ट में हमने ट्रांसफ़र किया, लेकिन अब मैं चाहता हूँ कि टर्मिनल से ही कॉपी करके मेरे को कहीं जाना है। मान लो कि मुझे इस कमांड का पूरा हिस्सा कॉपी नहीं करना है, उसमें क्या है कि हम पूरा हिस्सा ही जो है उसका पूरा का पूरा आउटपुट ही जो है फाइल के अंदर ले रहे थे, या तो एक ही फाइल के अंदर हम जो है पेस्ट करा दे, करा रहे थे। लेकिन यहाँ पे क्या करना है, मैं चाहता हूँ कि सिर्फ ये वाली लाइन ही मैं कॉपी करना चाहता हूँ जो लिखा है मीडिया स्टेट, तो ऐसे टाइम पे कॉपी नहीं होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, राइट क्लिक करना है, प्रॉपर्टीज़ में जाना है और एक क्विक एडिट मोड है, इसको आप इनेबल कर दीजिए, ओके कर दीजिए। अब ऐसा करने से मेरे को सिर्फ ये, ये इतना हिस्सा जो है कॉपी करना है, तो मैंने इसको कॉपी कर लिया। अब मेरे को अगर कहीं पे भी पेस्ट करना है इतने हिस्से को चाहे इतने हिस्से को, आप अपने अकॉर्डिंग जो है सेट कर सकते हैं। मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद अब मुझे इसे नोटपैड में जाना है और यहाँ पे पेस्ट कर देना है, ठीक है।
यानी आप किसी छोटे हिस्से को अगर आपको पेस्ट करना है तो क्विक एडिट मोड को जो है आप इनेबल रखिएगा। काफ़ी अच्छा मोड है और काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क भी करता है, ठीक है, बहुत अच्छा है ये, आप एक बार इसको यूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पे आपने देखा फ्रेंड्स, मैंने बहुत सारी कमांड्स का यूज़ किया, तो आप जो है बैक एरो जो है ऊपर का यानी अप एरो जो है प्रेस करेंगे एरो कीज से, तो आपको यहाँ पे सब चीज़ पता चल जाएगा आपने कितनी कमांड्स को जो है यहाँ पे टाइप किया है, ठीक है। लेकिन इसके लिए मेरे को वन बाय वन जो है प्रेस करके देखना पड़ेगा। अब इतना टाइम किस पे है, किसी पे नहीं है ना, आप पे भी नहीं होगा, मुझे पता है, तभी आप इस वीडियो को देखने आए हो ताकि जो है आप अपनी स्किल्स को इम्प्रूव कर सको। अब यहाँ पे आपको कमांड डालनी है डॉस की, ठीक है। अगर आपको हिस्ट्री देखनी है इंक्लूडिंग दिस कमांड, ठीक है, यहाँ पे आपको हिस्ट्री टाइप करना है H I S T O R Y, ठीक है। इस कमांड को एंटर करने के बाद आपने अपने कंप्यूटर में जितनी भी कमांड एग्जीक्यूट की है उसकी हिस्ट्री जो है आपको दिखा देगा इंक्लूडिंग दिस कमांड, ठीक है। एंटर करता हूँ और ये देखिए पहले हमने सिस्टम इन्फो रन किया था, उसके बाद जैसे जैसे हमने जो जो चीज़ कमांड यहाँ पे रन करी है सारी की सारी इन्फॉर्मेशन यानी इंक्लूडिंग जो हमने ये कमांड यहाँ पे जो है रन करी है उसका भी हिस्ट्री इन्होंने मेरे को बता दिया है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमांड है, इसको आप यूज़ कीजिए। और एक चीज़ और बता देता हूँ, ये तो कमांड जो है हमने यहाँ से रन की है। अब सपोज़ कीजिए मेरे को इसमें से ये कोई कमांड है, जैसे मान लो यहाँ पे क्यू प्रोसेस, और ये तो चलो छोटी सी कमांड है, कोई मैंने बहुत बड़ी कमांड यहाँ पे मान लो कि रन करी है, अब मैं उसको फिर दोबारा टाइप करूँगा ऐसे ऐसे करके, ठीक है, या तो फिर बैक एरो की से ऊपर नीचे ऊपर नीचे करके देखूँगा। और अब मैं बहुत ज़्यादा जो है कमांड जो है रन कर चुका हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। अब मेरे को समझ नहीं आ रहा है कि ऐसे टाइम पे मेरे को उस कमांड को रन करना है, उसको टाइप करूँ क्या करूँ, तो उसके लिए सिंपल सा है, आपको अपने कीबोर्ड से एफ सेवन प्रेस करना है, ठीक है। एफ सेवन प्रेस करना है, आपने जितनी भी कमांड्स रन करी है वो आपको शो हो जाएगी। अब मेरे को क्यू प्रोसेस रन करना है, यहाँ आना है, बस एंटर कर देना है, कमांड एग्जीक्यूट हो जाएगी, ठीक है। देखा कितनी अच्छी ट्रिक थी, आप सभी के बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। अब यहाँ पे एक ट्रिक मैं आपको बता रहा हूँ, यानी काफ़ी अच्छी ट्रिक है। मैंने आपने तो देखा कि अब इस टाइम मेरी प्रेजेंट डायरेक्टरी है Mr Bot यूज़र के अंदर डेस्कटॉप नाम, डेस्कटॉप में लैब नाम के फोल्डर के अंदर, यानी इस फोल्डर के इस लोकेशन से मैं इस Command Prompt को एग्जीक्यूट कर रहा हूँ, ठीक है। अब मेरे को यहाँ पे बाई चांस मान लीजिए मेरे को पूरा का पूरा इसका जो है ना यानी ट्री मैप देखना है कि इस फोल्डर के अंदर लैब वन के अंदर कौन सा फोल्डर है, कौन सी फाइल्स है, लैब टू के अंदर कौन से फोल्डर है, कौन सी फाइल है। अब मैं सिंपल सिंपल ये करके नॉर्मल वे में लोग क्या करते हैं, सी डी लैब वन में एंटर करेंगे, फिर यहाँ पे D I R command execute करेंगे, देखेंगे यहाँ कोई फाइल है या नहीं, फिर उसके बाद सी डी डॉट डॉट करके बैक करेंगे, ठीक है। फ्रेंड्स ये बहुत लंबा कॉन्सेप्ट है, ठीक है, बहुत बेकार की चीज़ है। इस तरीके से अगर आपको करना है, एक दो जगह करना है तो कोई भी कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपको सपोज़ कीजिए यहाँ पे हज़ारों फोल्डर हैं, ठीक है, पचास सौ फोल्डर हैं और उसका आउटपुट आप लेना चाहते हैं, ठीक है, तो इसके लिए सिंपल सा कमांड है, यहाँ पे आपको उस फोल्डर के अंदर आना है, ठीक है। मैं लैब के अंदर आऊँगा। अब मैं चाहता हूँ कि लैब फोल्डर के अंदर जितनी डायरेक्टरी है, जितनी फाइल्स है मेरे को शो हो जाए, तो यहाँ पे आपको T R double E tree कर देना और यहाँ पे आपको ट्री मैप दिख जाएगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे लैब वन फोल्डर है, लैब वन के अंदर कोई भी डेटा नहीं है, यानी कोई भी फाइल या कोई भी फोल्डर नहीं है। लैब टू लैब टू के अंदर एक कॉम वन नाम का एक फोल्डर है, ठीक है, आपको यहाँ दिख रहा है। लैब थ्री के अंदर डेस्कटॉप पीसी नाम का फोल्डर है, दिख रहा है आपको यहाँ पे। अब चलिए एक बार चेक कर लेते हैं, लैब टू के अंदर बता रहा है कॉम वन नाम का फोल्डर है, तो देखिए कॉम वन नाम का फोल्डर लैब टू के अंदर है, ठीक है। अब एक बार चेक कर लेते हैं, लैब थ्री के अंदर डेस्कटॉप पीसी नाम का फोल्डर है, यानी आप यहाँ से जो है पता लगा सकते हैं आपकी करंट डायरेक्टरी के अंदर कितनी सब डायरेक्टरीज हैं, कितनी फाइल्स हैं, वो आप सारा का सारा डेटा जो है यहाँ से शो कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कमांड है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग कमांड है जो आप सभी के लिए काफ़ी ज़रूरी है। अब कभी-कभी क्या होता है फ्रेंड्स कि आपके कंप्यूटर में पेलोड्स आ जाते हैं, ठीक है, बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशंस होती हैं जो इंस्टॉल तो होती है लेकिन आपको पता ही नहीं होता, और आपको पूरी लिस्ट चाहिए कि आपके कंप्यूटर में कौन-कौन सी एप्लीकेशन है। तो नॉन तो नॉर्मल वे में होता क्या है, आप माई कंप्यूटर के अंदर जाते हैं, ठीक है, और यहाँ पे कंप्यूटर में जाएंगे, अनइंस्टॉल और चेंज प्रोग्राम्स पे क्लिक करेंगे, तब आपको यहाँ पे लिस्ट दिख जाएगी, शो हो जाएगी, ठीक है। लेकिन मेरे को ये लिस्ट जो है यहाँ से शो करनी ही नहीं है, मैं चाहता हूँ ये जो लिस्ट जो है मेरे को टर्मिनल के अंदर ही मिल जाए। तो इसके लिए कमांड है डब्ल्यू एम आई सी, ठीक है, प्रोडक्ट। इस कमांड को आप लिख लीजिएगा, गेट, क्या करना है आपको, नेम चाहिए, तो ये कमांड जो है सभी प्रोडक्ट्स के जो है आपके विंडोज़ के अंदर जितने भी एप्लीकेशंस हैं उनका जो है एक डेटा बनाएगी जो जो इंस्टॉल्ड है, और उसका आउटपुट जो है आपको यहाँ पे दे देगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे पास, यहाँ पे जो है मेरे पास सभी इन्फॉर्मेशन आ गई है। अब यहाँ पे इस जगह से देखने का क्या फ़ायदा है ये भी बता देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा ये बात मैं क्या बताना चाह रहा हूँ। जो लोग काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, अगर आप यहाँ तक ये वीडियो देख रहे हैं, ठीक है फ्रेंड्स, मैं समझ सकता हूँ आपके बाद आपको काफ़ी अच्छा समझ में आ रहा होगा, तभी आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हैं। अब मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि मैं मैंने इस कमांड को एग्जीक्यूट करके क्यों दिखाया। अब सपोज़ कीजिए मेरे को एम एस ऑफिस अनइंस्टॉल करना है, ठीक है, नॉर्मल लोग यहाँ से जाते हैं अनइंस्टॉल कर देते हैं, लेकिन यहाँ पे देखिए M S Office Professional Plus 2010 में सिस्टम में इंस्टॉल इस टाइम जो है प्रेजेंट टाइम में इंस्टॉल है। अब इसके अंदर आपको एम एस एक्सेस भी देखने को, M S Excel, PowerPoint, WordPad, ऐसी बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं एम एस ऑफिस की जो मेरे को यहाँ से नहीं पता चल रहा है कि कौन कौन सी इंस्टॉल है। लेकिन यहाँ पे देखिए आप, M S Office, OneNote, Access, sheet setup, Excel, PowerPoint, Publisher, यानी इसके जितने टूल है ना यहाँ पे इसने मेरे को एक एक अच्छी डिटेल्स में जो है अच्छे से बता दिया है कि आपने जो है यानी आपके कंप्यूटर में इस टाइम प्रेजेंट टाइम में कौन कौन सी एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है। तो अगर आपको कभी ऐसा डाउट हो, कोई ऐसी एप्लीकेशन है जो मिसबिहेव कर रही है और आपको वहाँ पे शो नहीं हो रही है, ठीक है, तो आप यहाँ पे आके शो कर सकते हैं, उसको अनइंस्टॉल कर सकते हैं, अच्छे से डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत अच्छी कमांड है ये, इसको आप जो है यूज़ कीजिएगा। अब मैं आपको एक काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कमांड बता रहा हूँ जो कि हमारी इस वीडियो की लास्ट कमांड है, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखिए मेरे पास ये फोल्डर है, इस फोल्डर के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट डेटा रखा है। तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, इसको हाइड कर देते हैं, ठीक है, कोई बात नहीं, हम भी हाइड करेंगे, हाइड ही कर सकते हैं उसको ताकि कोई दूसरा जो है देख ना पाए। लेकिन यहाँ पे क्या है, अभी मे, मेरे कंप्यूटर में यहाँ पे देखिए, मैं इसको विंडो को बड़ा कर देता हूँ और यहाँ पे मेरे सिस्टम में अभी हिडन आइटम्स पे अनचेक है, इसका मतलब जो फोल्डर हमने हाइड किया वो शो नहीं होगा, लेकिन जब भी मैं इस पर चेक कर दूँगा तो फोल्डर जो है शो हो जाएगा। तो ये ये ट्रिक तो हर किसी को पता होती है। नॉर्मली अगर कोई भी कंप्यूटर यूज़ करता है, कोई भी पता लगा लेगा हाँ भाई ये फोल्डर हिडन है, ज़रूर इसके अंदर कुछ जो है इंपॉर्टेंट डेटा पड़ा हुआ है। अगर वो डेटा आपका बहुत ज़्यादा ऐसा इंपॉर्टेंट है, उसको पसंद आ जाए तो वो चोरी भी कर सकता है, ठीक है। और इसको अनहाइड करने के लिए लोग प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं, यहाँ से अनचेक किया, अप्लाई कर दिया, ओके कर दिया, अब ये फोल्डर अनहाइड हो गया है, ठीक है। यहाँ से जो है इसको फिर बंद भी कर देते हैं लोग, उसको बंद ना करे ना करे, लेकिन जो है आपका डेटा चोरी हो सकता है ऐसे केस में, ठीक है। अब मैं आपको Command Prompt में यानी कंसोल की हेल्प से एक ऐसी ट्रिक बताने वाला हूँ। आप अपने डेटा को तो हाइड कर देंगे, लेकिन वो यूज़र अगर उसको पता है कि इस जगह डेटा है, वो नॉर्मली चेक करेगा आपके कंप्यूटर में, ठीक है, अलग अलग फोल्डर्स में जाएगा, वो शो हिडन फाइल्स पे भी चेक करके जो है आपके डेटा को फाइंड करेगा, उसको मिलेगा ही नहीं, ठीक है, और होगा वो आपके कंप्यूटर में ही। काफ़ी इंटरेस्टिंग कमांड है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा। इसके लिए कमांड है एट्रिब। इस कमांड का मैंने एक बेसिक वर्जन जो है पहले पीछे बताया था। Command Prompt की और भी वीडियोस के जो लिंक है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उनको भी देख सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको फ़िलहाल जो हूँ हाइड करना बता रहा हूँ, तो इसके लिए एट्रिब प्लस एच, ठीक है, आपको हाइड करना है, प्लस एस और प्लस आर कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको देना है फोल्डर नेम। तो अभी मैं लैब फोल्डर के अंदर हूँ, यहाँ पे मैं चाहता हूँ कि मेरा लैब थ्री नाम का जो फोल्डर है ये हाइड हो जाए, तो मैंने यहाँ पे लैब थ्री कर दिया और एंटर कर दिया। अब ये फोल्डर देखिए हाइड हो गया और यहाँ से भाग गया, ठीक है। अब कोई आएगा, वो सोचेगा ज़रूर मैं देखूँ आपके कंप्यूटर में कौन कौन सी हिडन फाइल्स हैं, क्या क्या छुपा रखा हो, वो बहुत ज़्यादा स्मार्ट बनेगा, इस पर क्लिक करेगा और देखिए यहाँ से मैंने इनेबल तो कर दिया है, लेकिन ये फोल्डर ही शो नहीं हो रहा है। वो ढूंढेगा, दस चीज़ नहीं मिलेगा, परेशान होगा, वापस भाग जाएगा, ठीक है। आपका कंप्यूटर देखेगा ही नहीं, उसको मिलेगा ही नहीं।
अब अगर आपको इस फोल्डर को देखना हो, अगर अभी तो आपने हाइड करके रख दिया लोगों से, अब आपको ज़रूरत है इस फोल्डर को देखने की, तब आप कैसे देखेंगे? तो इसके लिए कमांड है, सेम कमांड है, यहाँ पे आपको टाइप करना है एट्रिब, जहाँ पे आपने प्लस का सिंबल यूज़ किया था वहाँ पे अब आपको जो है माइनस का सिंबल यूज़ करना है, माइनस एच माइनस एस, ठीक है, माइनस आर. फोल्डर का नेम क्या था, आपको फोल्डर का नेम याद रखना है बस। फोल्डर का नेम था जो हमारा जिसमें सीक्रेट सीक्रेट डेटा है उसका नाम लैब थ्री है। अब मैं जैसे इसको एंटर करूँगा तो देखिए बूम, आ गया फोल्डर हमारा हमारे पास में। अब आपका इसके अंदर सीक्रेट डेटा है, आप इसके अंदर कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है। जो भी फाइल का आपका यूज़ है उसको आप निकालिए, यूज़ कीजिए और अच्छे से यूज़ करिए। अब मैं फ्रेंड्स एक लास्ट कमांड और है, अभी मेरे को याद आया तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं। अब होता क्या है, यहाँ पे बहुत सारे लोग जो है जैसे कलर चेंज करने के लिए कलर कमांड को एंटर करते हैं, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे ऐसे मैंने कलर टू लिखा, तो आप देख सकते हैं कि कलर टू लिखने पे जो मेरे टेक्स्ट का कलर है जिसमें मैं आउटपुट ले रहा हूँ, ठीक है, अब मैं कलर थ्री करता हूँ, उसका कलर चेंज हो रहा है। लेकिन लोगों को ये नहीं पता होता कि अब यहाँ पे जैसे मैंने आपको एक चीज़ दिखाता हूँ, आप अच्छे से समझ जाएंगे मैं बत, क्या बताना चाह रहा हूँ आपको। मैंने यहाँ पे कलर फाइव किया और एंटर किया, कलर फाइव में मुझे पिंक कलर का आउटपुट मिला। अब मैं कलर फाइव की जगह कलर सिक्स करता हूँ, तो सिक्स में मेरे को कैसा आउटपुट मिला, ये येलो कलर का आउटपुट मिला। अब मैं चाहता हूँ कि जो मेरा बैकग्राउंड है, देखिए आप colour C O L O R colour five, ठीक है, और यहाँ पे मैं कर देता हूँ सिक्स। अब एंटर देखिए, आइए आपको कहानी समझ में। जो फाइव है वो आपके करंट उसका कलर चेंज कर रहा है, और हमने सिक्स में जो हमें येलो कलर का आउटपुट मिला था वो हमने टेक्स्ट पे अप्लाई कर दिया, यानी बैकग्राउंड और फोरग्राउंड कलर जो है आप चेंज कर सकते हैं। बस आपको अपने लेटर का डेसिमल का ध्यान रखना है। जो फर्स्ट डेसिमल है वो आपके बैकग्राउंड पे आ जाएगा अगर आप एक से ज़्यादा अगर यूज़ करते हैं तो, ठीक है। और सेकंड जो है आपके बैकग्राउंड के कलर को जो है चेंज कर देगा, यानी फोरग्राउंड जो यहाँ पे टेक्स्ट में है इसके कलर को चेंज कर देगा। तो काफ़ी ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम आती है समझने में ये कमांड आखिरकार वर्क कैसे करती है, तो मैंने सोचा मैं आप सभी को बता दूं कि इसकी क्या रियलिटी है। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। अगर आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक तो करिएगा ही और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा। इस वीडियो के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी और टॉपिक पे भी वीडियो बनाऊं तो उसके बारे में भी नीचे मेरे को बता देना, मैं उस टॉपिक के लिए जो है आप सभी के लिए वीडियो बनाने की कोशिश ज़रूर करूँगा। मैं मिलता हूँ फ्रेंड्स आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।